वेलकम फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको एक power bank बना के दिखाया था। तो फ्रेंड्स, उसमें जो मैंने मॉड्यूल यूज़ किया था वो यूज़ किया था दो एम्पियर चार्जिंग वाला, टू एम्पियर चार्जिंग मॉड्यूल। तो फ्रेंड्स, साथ ही मैंने उस वीडियो में आपको मॉड्यूल की भी थोड़ी बहुत जानकारी दी थी, लेकिन उस वीडियो का जो मोटिव था वो था क्रिएटिव वीडियो, आपको power bank बनाना सिखाना। फ्रेंड्स, उसके बाद मेरे को व्हाट्सएप और कमेंट में काफ़ी मैसेज आए कि आप थोड़ा सा नॉलेज दीजिए डीपली power bank Madule के लिए कि इनमें क्या क्या अंतर होता है, क्या क्या फैसिलिटी होती है और इसके रेट वगैरह क्या हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो मैं डिस्कस करूँगा आपसे वो इनके डिस्क्रिप्शन के बारे में कि एक मॉड्यूल क्या क्या इसमें खासियत होती है, इसमें क्या क्या डिटेल्स हैं इनकी और फीचर्स, ना कि यहाँ पे मैं प्राइस बताऊँगा। फ्रेंड्स, बहुत भाई पूछते हैं कि आप प्राइस क्यों नहीं बताते हो, तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे प्राइस इसलिए नहीं बता पाता हूँ कि इनके जो जो प्राइस होते हैं वो ऊपर नीचे होते रहते हैं। फ्रेंड्स, अगर मैं यहाँ पे प्राइस बता दूँ और आप वीडियो देख के जब ख़रीदने जाओ तो और आपको वहाँ पे महंगा मिलता है थोड़ा सा या सस्ता मिलता है, तो आप सोचोगे कि हम फ्रॉड कर रहे हैं, हमारे तो कहने में कुछ है और बेचने में कुछ और। तो फ्रेंड्स, हम इसीलिए यहाँ पे प्राइस ओपन नहीं करते। प्राइस अगर आपको जानना है तो प्राइस जानने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक है एक, वहाँ से जाके आप जानकारी कर सकते हो। व्हाट्सअप के थ्रू भी आप ये सारा सामान खरीद सकते हो और इनकी जानकारी ले सकते हो। व्हाट्सअप का जो नंबर है वो यहाँ पे आपको शो हो रहा है, आप इसको सेव ज़रूर कर लीजिए और इस पर आप मैसेज डाल दीजिए, आपको सारी जानकारी फॉरवर्ड कर दी जाएगी। फ्रेंड्स, जो हम स्टार्ट करेंगे यहाँ पे सबसे पॉपुलर मॉड्यूल और छोटे मॉड्यूल से स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारे पास जो सबसे छोटा मॉड्यूल होता है वन एम्पियर चार्जिंग मॉड्यूल, एक ये होता है, और इसकी जो चार्जिंग होती है आउटपुट जो मोबाइल को चार्ज करता है वो वन एम्पियर होता है। फ्रेंड्स, छोटे मोटे power bank बनाने के लिए सबसे ज़्यादा यही यूज होता है। एक तो ये low budget power bank module है, बहुत ही चीप रेट में मिलता है, अंडर फिफ्टी रुपीज़ में। आपको थोड़ा सा यहाँ पे हिंट दे दूँ तो फ्रेंड्स, ये काफ़ी अच्छा है और चार्जिंग भी ठीक ठाक निकाल देता है। साथ ही हम इसको बैटरी चार्जिंग में भी यूज कर सकते हैं, ना कि टी पी चालीस छप्पन लगा के। अगर आप चाहते हो तो इसमें हमें एक फैसिलिटी ये मिल जाती है कि टी पी चालीस छप्पन से हम इसको रिप्लेस कर सकते हैं। जो फीचर टी पी चालीस छप्पन में वो सभी इसमें होते हैं। साथ ही ये बूस्ट भी कर देता है थोड़ा सा वोल्ट को, थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट से ये फाइव वोल्ट जो है आउटपुट हमें दे देता है। तो इसमें ये खासियत है, इसीलिए ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। सबसे ज़्यादा पॉपुलर इसमें ये मॉड्यूल है। फिर फ्रेंड्स, ये वाला मॉड्यूल आता है, ये भी एक एम्पियर की चार्जिंग में आता है। इसका भी जो आउटपुट होता है वो एक एम्पियर ही होता है। साथ ही फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको बता दूं कि इस मॉड्यूल को छोड़ के जितने भी हमारे मॉड्यूल हैं सब में हमें एक फैसिलिटी और मिलती है, वो है कि यहाँ पे बैटरी इंडिकेटर मिलता है कि अपनी जो power bank है उसका बैटरी कितना चार्ज है, कितने परसेंट है। तो यहाँ पे चार एलईडी आप देख सकते हो।
ये यहाँ पे चार एलईडी लगी हुई है जो कि इंडिकेट करती है कि power bank की जो बैटरी है वो कितना चार्ज है। साथ ही यहाँ पे एक स्विच भी मिलता है इसको ऑन ऑफ करने के लिए, और ये भी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे एक आईसी और एक इंडक्टर मेन कंपोनेंट है। इसके बाद यही बूस्ट करते हैं करंट को और वोल्ट को अकॉर्डिंग सिचुएशन, और यहाँ पे भी हमें एक इंडिकेटर मिल जाता है। तो फ्रेंड्स ये इतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं है क्योंकि ये इजी कैबिनेट में नहीं बैठता है, तो मैंने इसको अभी डाला नहीं है अपने मार्ट पे। अगर डिमांड आती है तो मैं इसको भी डाल दूंगा। उसके बाद फ्रेंड्स फ्रेंड्स उसके बाद जो मॉड्यूल आता है वो ये वाला आता है। यहाँ पे भी हमें एक स्विच मिलता है देखने के लिए। यहाँ पे एक ये स्विच है, इसको हम प्रेस कर सकते हैं और यहाँ पे एलईडी इंडिकेशन भी हमको यहाँ पे मिल जाता है। ये इंडिकेट करता है बैटरी, जो मैंने आपको पहले भी बताया। और इसका मॉड्यूल जो है, मॉड्यूल और कैबिनेट मार्केट में अवेलेबल है। साथ ही इसकी भी चार्जिंग लगभग डेढ़ एम्पियर की होती है, एक से डेढ़ एम्पियर, दो नहीं होती इसकी भी, दो नहीं है। मैं यहाँ पे क्लियर बता दूँ, दो एम्पियर का जो मॉड्यूल है वो अलग आता है। और यहाँ पे हमें एक ऑप्शन और मिलता है, वो मिलता है फ्लैश लाइट, यानी इसमें टॉर्च का भी हम ऑप्शन देख सकते हैं यहाँ पे। और ये इतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं है, वैसे ये भी ठीक ठाक चलता है मार्केट में। अब फ्रेंड्स नेक्स्ट मॉड्यूल है ये वाला, ये आता है थ्री पोर्ट के अंदर। तो इसमें ये थ्री पोर्ट होते हैं, हालांकि तीनों पोर्ट जहाँ तक है आ, मैं कंफर्म तो नहीं हूँ, वैसे ये पैरेलल ही जुड़े होते हैं तीनों पोर्ट एक दूसरे से। तो इससे आपको कोई ये नहीं कि अगर आप इसमें तीन मोबाइल चार्ज करोगे तो ये एक साथ कर देगा, मैं नहीं मानता हूँ ऐसा। अगर आप इसे तीन मोबाइल चार्ज करोगे तो निश्चित ही आपका जो एम्पियर है वो डिवाइड हो जाएगा थ्री पार्ट्स में। तो यहाँ पे एक से करो या तीन से करो, एम्पियर इसका जो है सेम ही रहेगा। एक एम्पियर भी इसका ही जो है आउटपुट है। इसमें एक दो एम्पियर भी आता है जो कि मैंने अपने power bank वाली वीडियो में बताया हुआ है। तो यहाँ पे भी हमको जो है एक फ्लैश लाइट का सिस्टम देखने को मिल जाता है और साथ ही यहाँ पे भी एक स्विच दिया हुआ है और चार्जिंग और बैटरी का लेवल इंडिकेटर हमें यहाँ पे मिल जाता है। ये लेवल इंडिकेटर है जो कि कैबिनेट में एकदम परफेक्ट बैठता है, इसकी कैबिनेट भी मार्केट में अवेलेबल है। तो ये फ्रेंड्स हो गया कुछ मॉड्यूल। इसके बाद फ्रेंड्स ये वाला मॉड्यूल आता है, इसकी भी चार्जिंग है वो एक एम्पियर ही है और ये भी काफ़ी पॉपुलर है। ये तीन मॉड्यूल मैं मानता हूँ कि काफ़ी पॉपुलर हैं और इसमें भी यहाँ पे दो पोर्ट मिलते हैं हमें चार्जिंग के लिए, साथ ही यहाँ पे एक मिलता है फ्लैश लाइट इंडिकेशन। और यहाँ पे इसमें चार्जिंग इंडिकेटर ये दी गई level one, level two, level three, level four करके ऐसे यहाँ पे चार्जिंग इंडिकेटर है। और यहाँ पे एक प्रेस स्विच जिसको हम प्रेस करके बैटरी का लेवल है जो उसको पता कर सकते हैं, साथ ही फ्लैश लाइट को ऑन और ऑफ कर सकते हैं। इसकी जो चार्जिंग है वो है एक एम्पियर, दोनों पोर्ट में एक एम्पियर ही है। अगर आप दो ही करोगे मोबाइल एक साथ चार्ज तो एम्पियर निश्चित ही डिवाइड हो जाएंगे।
फ्रेंड्स सबसे बाद में मैं सब फिर मैं आपको फ्रेंड्स ये वाला बता दूं, इसके बाद एक और है, ये होता है डिस्प्ले वाला और इसका वो एम्पियर होता है टू एम्पियर पूरा। ये मेरे पास अच्छी क्वालिटी का है, इसमें देखिए पूरे कंपोनेंट लगे होते हैं, सारे मॉसफेट वगैरह और ट्रांजिस्टर, सारी आईसी इसके अंदर फिट है, कोई खाली जगह नहीं छूटी हुई और काफ़ी पॉपुलर है ये वाला भी मॉड्यूल, क्योंकि इसके अंदर हमें मिलता है डिस्प्ले इंडिकेटर और एक फ्लैश लाइट। फ्लैश लाइट को कंट्रोल करने के लिए सिंपली यहाँ पे एक स्विच भी दिया गया है। मैंने इसकी भी power bank की मॉड्यूल बनाया हुआ है, इससे power bank काफ़ी यूजफुल है ये और काफ़ी अच्छा इसका रेस्पॉन्स मेरे को मिला। दस हज़ार या बीस हज़ार एम एच तक की बैटरी को बहुत ही आसानी से सपोर्ट करता है। बहुत अच्छे इसके अंदर फीचर्स हैं। यहाँ पे हमें दिखाता भी है कि ये दोनों पोर्ट हैं अलग अलग हैं, इनकी तरह नहीं है कि पैरेलल जुड़े हुए हैं। यहाँ पे भी हमें बता देता है कि एक एम्पियर से आपको मोबाइल को चार्ज कर रहा है या दो एम्पियर से, क्योंकि इसमें डिस्प्ले सारी चीज़ यहाँ पे डिस्प्ले की जाती है, इसमें दिखाया जाता है कि क्या चल रहा है। और बैटरी का पूरा यहाँ पे बायोडाटा हमें मिलता रहता है, कितने परसेंट बैटरी power bank की अभी चार्ज है, कितना अभी और चार्ज कर देगी। तो सारे फीचर्स यहाँ पे देखने को हमको मिल जाते हैं इस वाले मॉड्यूल के अंदर। तो ये भी काफ़ी पॉपुलर मॉड्यूल है। और फ्रेंड्स सबसे हैवी होता है ये तीन एम्पियर, इसका जो इंडक्टर है ना ये देखिए दो एम्पियर से भी बड़ा होता है। और इंडक्टर का जो काम होता है ना वही आपके वोल्टेज को बूस्ट करता है, साथ ही करंट को भी कंट्रोल करता है, करंट को जो है रखता है एक लिमिट में। तो ये एक इसमें इंडक्टर है, ये काफ़ी हैवी इसमें डाला गया है। साथ ही यहाँ पे बहुत सारे मॉसफेट और ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं। इसकी जो मेन आईसी की बात करूँ तो वो नीचे की साइड दी गई है इसमें, और काफ़ी हैवी इसके जो है चार्जिंग होती है, फास्ट चार्जिंग। अगर आप खुद के पर्सनल यूज के लिए अगर power bank बनाते हो तो मैं सभी को रिकमेंड करता हूँ ये वाला। हालांकि इसकी जो कैबिनेट है ना वो बहुत टफ मिलती है, अगर आपके पास थ्री डी प्रिंटर है या आप कार्डबोर्ड से भी इसकी जो है बॉडी बना सकते हो। लेकिन इसकी जो पावर की बात करें इस वाले मॉड्यूल की तो वो बहुत ज़्यादा हाई है। इन सबको एक साइड कर दो और ये एक साइड, इन सब पे ये अकेला ही भारी पड़ेगा। ये थोड़ा सा कॉस्टली है, 150 से ऊपर होता है इसका प्राइस। थोड़ा सा अगर कम हो जाए तो मैं कह नहीं सकता, 150 या 150 से आपको ऊपर ही मिलेगा, 175 के आसपास इसका प्राइस रहता है। तो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। मैं आपको इसको नीचे से भी खोल के दिखा दूँ तो सिंपली इसके साथ आपको ये थोड़ी सी प्लास्टिक की एक कैबिनेट भी मिलती है। तो मैं यहाँ से इसको ओपन कर लेता हूँ। बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है ये power bank Madule फ्रेंड्स, मैं यही बोल रहा हूँ बार बार। और इसमें भी आपको सारे फीचर्स मिलते हैं, जैसे बैटरी इंडिकेशन और बाकी, बस इसमें एक शायद फ्लैश लाइट का आपको ऑप्शन नहीं मिलता। तो ये हो गया फ्रेंड्स इसका देखिए आईसी, ये इसका मेन आईसी। और यहाँ पे देखिए कितने सारे इसमें मॉसफेट वगैरह लगे हुए हैं। ये भी एक तरीके से मॉसफेट होते हैं इसके अंदर, इतने किसी में भी नहीं लगे हुए। देखिए तीन इधर दिए गए हैं इसमें, चार सॉरी चार इधर हैं और ऊपर भी काफ़ी सारे कंपोनेंट दिए गए हैं। बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी का ये बनाया जाता है क्योंकि ये फास्ट चार्जिंग में यूज़ किया जाता है। ये वाले इसको टक्कर नहीं दे पाएंगे, मैं निश्चित कह सकता हूँ। और इसके देखिए कनेक्शन भी यहाँ पे अलग अलग आप, आपको दिख रहे होंगे, इसके लिए अलग कनेक्शन है, इसके लिए अलग है। और यहाँ पे चार्जिंग कंट्रोल के लिए एक आईसी दी गई है और बैटरी लेवल इंडिकेटर यहाँ पे। तो बहुत ज़्यादा ये फास्ट होता है इनके कंपैरिजन में। तो फ्रेंड्स आप इनमें से कोई सा भी खरीदना चाहते हो तो खरीद सकते हो। हालांकि मैंने ये सारे बोर्ड अपने मार्ट पे नहीं डाले हुए, अगर आपको वहाँ पे नहीं दिखते तो आप क्या करो, सिंपली वीडियो से एक स्क्रीनशॉट लीजिए और मेरे को व्हाट्सअप पे फॉरवर्ड कर दीजिए। मेरा व्हाट्सअप नंबर आपको डिस्प्ले पे शो हो रहा है, तो मैं आपको इसके प्राइस वगैरह रेट बता दूंगा। साथ ही मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आप कोई भी इलेक्ट्रॉनिक का कंपोनेंट खरीदना चाहते हो तो आप हमारे मार्ट से खरीद सकते हो। बाई लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। बस फ्रेंड्स वहाँ पर एक प्रॉब्लम है कि आपको Cash On Delivery नहीं मिल पाएगा, वो आपको Online payment ही करना होगा, तब आपके पते पे सामान भेजा जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स मेरी गारंटी है कि आपका सामान हंड्रेड परसेंट पहुँचेगा। मान लो अगर नहीं पहुँचता है एक परसेंट, फिर भी हम आपका जो पूरा पैसा है वो रिफंड करते हैं। हम किसी के साथ चीट नहीं करते और ना ही हमने कभी की। आप हमारे फीडबैक ले सकते हो कस्टमर से, हमारा नंबर सेव कर लो, आपको सारे अपडेट वहाँ पर दे दूंगा मैं। बस आपको एक बार मैसेज डालना है मेरे नंबर पर जो डिस्प्ले पे शो हो रहा है, आपको सारे अपडेट मिलते रहेंगे। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये मॉड्यूल और ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर करना और चैनल में नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन दबा देना, जिससे कि आने वाले हर नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें, आपसे कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो। तो आई होप फ्रेंड्स आप काफ़ी अच्छी लगी होगी ये वीडियो। मिलते हैं किसी अगली नई वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।